दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल डिली न्यूस अड़ा पर और दोस्तों इंडिया और वेस्ट अंडीस के बीच में दूसरा पेटीम टीट्वेंटी इंटरिनेशनल मुकाबला तिरुवंत पुरम में खेला गया और आज की इस वीडियो में हम बात करे करेंगे इसी मैच के बारे में तो कहीं मत जाईएगा क्योंकि वीडियो बहुती जादा मज़ेदार होने वाली है और मेक शौर कि आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और क्रिकेट की इंसाइड और आउटसाइड कबरों के लिए सब्सक्राइब करें डिने न्यूस चैनल को और बेल आइकन को जल्दी जल्दी दबा लें तो दोस्तों आपको बता दें कि सिक्का उचला और गिरा महमानों के पक्ष में जहां पर पोलाड ने इस बार स्कोर को चेस करने का निरने लिया यानिकी फील्डिंग का फैसला किया जहां पर एक बार फिर से रोहित और राहुल ने शिरुवात की लेकिन आज ये जोडी उतनी कारगर साबित नहीं हुई जहां पर रोहित चर्मा इस मैच में भी अपना 400 अच्छा का लगाने से चूक गए इसके अलावा के राहुल भी आज जल्दी ही आउट हो गए लेकिन दोस्तों इन दोनों के आउट हो गया और नमबर तीन पर बल्लेबाजी के लिए भेजा गया और दोस्तों शिवम दूबे ने मैदान पर आते ही चोकों और छकों की बारिश कर दी जहां पर उन्होंने तीस गेंदों में 54 रंकी शांदार पारी खेली और इस पारी में उन्होंने चार तूफानी और गगन च खके जड़े और दोस्तों दूबे के लावा कोई भी भारतिय टीम का कोई भी बल्लेबाज जो है वो जादा कुछ नहीं कर पाया हाला कि दोस्तों रिशाप पंत ने जरूर एक अच्छी पर छोटी नौ खेली लेकिन वो भी अंत में उस तरह के अच्छे टच में नजर नह लेकिन दोस्तों की इस शुरुआत का एक कारण भारतिय टीम के खराफ फिल्डिंग थी जहां पर पावर प्ले ओवर्स में एवन लुईस और लेंडन सिमन्स दोनों को एक एक जीवन दान मिला और भारतिय टीम की खराफ फिल्डिंग के चलते लेंडन सिमन्स अपनी टीम क तो उस रेखा के दूसरी ओर ले गए और वेस्ट इंडीज ये मैच आठ विकेट से जीत गई वहीं पर दोस्तों आपको बताते हैं कि मैच का तन्म होने के बाद विराट कुली से पूस्ट मैच प्रेजेंटेशन में बात की गई और उनसे पूछा गया कि विलियम्स के द्वारा उनका विकेट लेने के बाद आपको विलियम्स का रियक्शन कैसा लगा इस बारे में आप क्या कहेंगे तो दोस्तों आपको बता दें कि विराट कुली ने इसका जवाब देते हुए कहा कि जब आप क्रिकेट के मैदान पर होते हैं तो अक्सर आप खेल की भावनाओं में बह जाते हैं लेकिन आज के मैच में जब बिलियम्स ने विराट का विकेट लिया तो उन्होंने बड़ाई साइलेंट सेलिबरेट किया जहां पर ऐसा लग रहा था कि मानो वो विराट को कहना चाहते हों कि आज मैं कुछ नहीं बोलूँगा और विराट का भी इस पर जादा तगड़ा रियक्शन नहीं था और दोस्तो विराट ने भी इस पर कहा कि मैदान की चीजों का बाहरी लाइफ पर असर नहीं होना चाहिए और यहीं तो स्पोर्ट्समेंशिप होती है तो दोस्तो इस सरसे विराट कोली ने इसका जवाब दिया खेर दोस्तो आप भी कमेंट करके बताएं कि आज के मैद में विलियम्स का सेलिब्रेशन स्टाइल कैसा लगा और क्या विराट को तीसरे टीटोंट में इसका जवाब देना चाहिए या फिर नहीं अपनी राइज ज़रूर बताएं और इसी के साथ दोस्तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही मिलते हैं और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए स्टे टून्ड एंड कीप वाचिंग डेली न्यूज अड़ा टैंक यू